Welcome in RSK Maths Monitor chapter हमारा eighth exercise 8.6 now we discuss about the question number 10 at what rate हमें किस रेट पर निकालना, रेट निकालनी, दैट मीन्स इसमें will a sum of money double itself in 4 years, कोई भी पैसा डबल हो जाएगा 4 साल के बाद। इसमें ध्यान देना होगा आपको कि जो स्टार्टिंग में हमारे पास पैसा होता है, जो लेके आते हैं या किसी को देते हैं, वो हमारा प्रिंसिपल होता है। अगर हमने किसी से पैसे लिए हैं और जो वापस कर रहे हैं वो अमाउंट होती है। लेन और देन के बीच में जो डिफरेंस होता है, यानी जो एक्स्ट्रा पैसे हमें देना पड़ता है, वो ब्याज कहलाता है। अब इसके अंदर देखिए हमारा प्रिंसिपल नहीं तो लेट करेंगे, लेट द प्रिंसिपल यानी कितनी राशि बोरो की, एक्स रुपीज, और अमाउंट वापस यानी 4 साल के बाद जो पैसा वो कितना बन गया, डबल बन गया, यानी टू एक्स हो गया। अब इस पैसे से यहाँ तक पहुँचने के लिए जो चार्जिंग लगी उसको कहते हैं इंटरेस्ट, यानी सिंपल इंटरेस्ट। कितना एक्स्ट्रा हुआ यहाँ पे हमारे पास, दोनों एक्स्ट्रा के लिए हमेशा हम डिफरेंस यानी माइनस करते हैं। टू एक्स में से हम एक्स माइनस करेंगे, रिमेनिंग इज एक्स। तो यहाँ से जो एक्स रुपीज़ हैं वो हमें एक्स्ट्रा देने पड़े, वो एक्स्ट्रा पैसा ही चार्जिंग होती है, यानी वो हमारा क्या है, सिंपल इंटरेस्ट है। अब सिंपल इंटरेस्ट हमें चाहे अमाउंट निकालनी हो, रेट निकालना हो, टाइम निकालना हो या प्रिंसिपल निकालना, कुछ भी निकालना हो, हमेशा सिंपल इंटरेस्ट के फार्मूले पे ही डिपेंड होता है। इसी के फार्मूला को अप्लाई करके ही क्वेश्चन से सोल्व होगा। सिंपल इंटरेस्ट का फार्मूला होता है P R T, principal multiply time, time multiply rate. और लेकिन इसके अंदर हमारा जो लेट के अकॉर्डिंग सिंपल इंटरेस्ट आ चुका है एक्स रुपीज। यहाँ वैल्यू पुट करेंगे, प्रिंसिपल हम लेट करके चलते हैं x rupees, rate not given, time 4 years, और रेट हमेशा परसेंट में होती है इसलिए बाय में 100 लगाते हैं, इक्वल टू एक्स रुपीज। अब यहाँ पे आर अननोन है हमारे लिए, आर की वैल्यू फाइंड आउट करनी, बाकी नंबर्स को मूव करेंगे लेफ्ट से राइट की तरफ। R as it is, X 100 यहाँ डिवाइड में, ऊपर जाकर मल्टीप्लाई में, और ये दोनों मल्टीप्लाई में थे इसके, तो ये नंबर दोनों के दोनों डिवाइड में चले जाएंगे। एक्स से एक्स कैंसिल आउट, 4 से कट करेंगे तो 2 और 5, यानी रेट क्या हुआ, रेट हमेशा परसेंटेज के अंदर होती है, तो 25% रेट हो गई इस क्वेश्चन की। Now question number 11, in how much time, कितने टाइम में will a sum of money, एक पैसा है जो बी डबल्ड, डबल हो जाएगा एट 2.5% rate of interest per annum.
इस क्वेश्चन में हमें टाइम निकालना है, वही हमारा क्वेश्चन डिपेंड होगा सिंपल इंटरेस्ट के ऊपर। हमें सिंपल इंटरेस्ट सबसे पहले फाइंड आउट करना होता है। अकॉर्डिंग टू स्टेटमेंट चलेंगे। स्टेटमेंट में क्या है, a sum of money double हो जाएगी, यानी स्टार्टिंग मनी एक्स है तो लास्ट में मनी हो जाएगी हमारी डबल टू एक्स हो जाएगी। तो इसके अंदर भी हम let the principal, let the जो प्रिंसिपल हमारे पास क्या है एक्स रुपीज, लास्ट में पैसा कितना हो जाएगा, यानी लास्ट में जो पैसा होता है उसको कहते हैं अमाउंट, लिया इतना और दिया डबल, यानी टू एक्स रुपीज। और फर्स्ट प्राइस और लास्ट प्राइस यानी लेन देन के बीच में जो डिफरेंस होता है वो हमेशा हमारा क्या होता है, सिंपल इंटरेस्ट यानी ब्याज। जो एक्स्ट्रा मनी होती है वो ब्याज होता है। तो एक्स्ट्रा यानी माइनस करके निकालेंगे, टू एक्स में से एक्स गए, रिमेनिंग is x rupees, यानी जो एक्स्ट्रा पैसा हो गया यहाँ से बढ़कर यहाँ तक पहुँचे डबल पैसा है, यानी वो हमारा सिंपल इंटरेस्ट है। अब सिंपल इंटरेस्ट के फार्मूले पे डिपेंड है सब कुछ। Formula P R T equal to simple interest की वैल्यू अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आ चुकी है x rupees, principal x rupees, rate यहाँ पर रेट गिवन है two point five percent, two point five और टाइम नॉट गिवन और परसेंट हटाएंगे तो बाय में hundred equal to x rupees. अब यहाँ हमें टी फाइंड आउट करना है, टाइम फाइंड आउट करना है, तो बाकी को मूव करेंगे लेफ्ट से राइट की तरफ। टी एज इट इज रखेंगे, एक्स हंड्रेड यहाँ डिवाइड में है, उधर जाकर ये नंबर मल्टीप्लाई में, ये दोनों मल्टीप्लाई में थे इसके, तो यहाँ ये दोनों के दोनों डिवाइड में चले जाएंगे। सेम एक्स से एक्स कैंसिल आउट। अब यहाँ पर देखिए बाय में डेसिमल है टू पॉइंट फाइव, डेसिमल रिमूव करेंगे, नीचे से डेसिमल रिमूव कर रहे हैं तो उसके नाम की हम ऊपर जीरो लगाएंगे, या तो साथ में जीरो लगा सकते हैं या अलग से हम टेन राइट कर सकते हैं। और बाय में ट्वेंटी फाइव डेसिमल रिमूव हो गया। अब ट्वेंटी फाइव टेबल में फोर जा पे ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड। अब रिमेनिंग नंबर फोर की तरफ जाएंगे तो बीच में मल्टीप्लाई है, फोर टेन जा फोर्टी। टाइम हमेशा क्या होगा हमारा ईयर्स के अंदर होगा, तो फोर्टी ईयर्स। बाकी यहाँ पे भी डिपेंड करता है कि हमारा ईयर्स में है मंथ में। Rate of interest per annum यानी ईयर्स के अकॉर्डिंग दिया, अगर यहाँ पे पर मंथ है तो हमारे मंथ्स में टाइम आएगा और यहाँ एनुअम है तो हमारा टाइम ईयर्स के अंदर आएगा। Now next question, what sum lent out. Sum हमें यानी हमें प्रिंसिपल फाइंड आउट करना है, लेंट आउट किराए पर दे रहे हैं। सिक्सटी वन बाय में टू परसेंट इसकी रेट है, will produce the same simple interest, same simple interest देगा इन थ्री इयर्स। तीन साल और ये रेट लगाने पर जो सिंपल इंटरेस्ट आएगा वो सेम होगा किसके, अगर twenty one thousand rupees lent out किराए पर देते हैं फाइव परसेंट की रेट से per annum produce in twenty eight month.
इस राशि का यानी इस सम का इंटरेस्ट और इस सम का इंटरेस्ट, दोनों का इंटरेस्ट क्या है, सेम है। दोनों के इंटरेस्ट सेम है, बट प्रिंसिपल अलग है, रेट भी अलग है और टाइम भी अलग है। तो इंटरेस्ट सेम है तो दोनों का हम इंटरेस्ट निकालेंगे और दोनों को सेम रखेंगे, इक्वल रखेंगे। यहाँ से एक तरफ प्रिंसिपल राइट कर लेते हैं हम, प्रिंसिपल को पी से डिनोट कर लेते हैं, P rupees, time three years और रेट गिवन है सिक्सटी वन बाय में टू परसेंट। और दूसरा प्रिंसिपल हमारे पास क्या है, ट्वेंटी वन थाउजेंड रुपीज़, उसका टाइम हमारे पास फाइव ईयर्स नहीं ट्वेंटी एट मंथ है, ट्वेंटी एट मंथ है और जो रेट है वो फाइव परसेंट पर, यहाँ पे देखिए जो रेट है पर एनुअल है। रेट अगर पर एनुअल है तो टाइम भी हमारा एनुअल के अंदर होना चाहिए, ईयर्स के अंदर होना चाहिए, यानी इसको हम मंथ को ईयर के अंदर चेंज करेंगे। One month sorry one year के अंदर ट्वेल्व मंथ होते हैं तो ट्वेंटी एट को जब हम ईयर में चेंज करेंगे तो ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो ये ईयर बन जाएगा। इसको यहाँ पे रिड्यूस भी कर सकते हो, एज इट इज़ रख के वहाँ भी पुट कर सकते हो। अब अकॉर्डिंग टू स्टेटमेंट दोनों का सिंपल इंटरेस्ट सेम है। इसका सिंपल इंटरेस्ट यानी P R T principal multiply rate multiply time, और बाय में हमारे पास हमेशा परसेंटेज हटाएंगे तो हंड्रेड भी आएगा। और इसका सिंपल इंटरेस्ट हमारे पास, दोनों के सिंपल इंटरेस्ट क्या है, इक्वल है, तो इसका सिंपल इंटरेस्ट twenty one thousand multiply twenty eight by में ट्वेल्व, ये मंथ का है, ईयर बना दिया हमने, और फाइव परसेंट तो परसेंट आएंगे तो बाय में हंड्रेड। ऑलरेडी यहाँ पे नंबर तो मल्टीप्लाई आता है यहाँ पे। दोनों का सिंपल इंटरेस्ट सेम है, इसलिए हमने इसमें बीच में इक्वल का साइन लगाया। अब इस क्वेश्चन पे देखिए जो अननोन वैल्यू वो हमें फाइंड आउट करनी है, जो नोन है अब बाकी आप नंबर्स को लेफ्ट राइट मूव करेंगे। सबसे पहले टू जीरो से टू जीरो कट करेंगे, दोनों हमारे पास थ्री टेबल में आते हैं, थ्री सेवन जा और जीरो, और थ्री टेबल में ये फोर पे, फोर टेबल में इसको कट कर सकते हैं सेवन पे। अब यहाँ से नीचे कोई नंबर नहीं है, ऊपर वाले नंबर हमारे पास बचे हुए हैं। पी की वैल्यू निकालनी है तो पी को हम यहीं रखेंगे, बाकी नंबर को मूव करेंगे लेफ्ट से राइट की तरफ। पहले ऑलरेडी जो नंबर है वो हम राइट करेंगे सेवेंटी और फाइव, नीचे कोई नंबर नहीं बचा हुआ। अब ये नंबर डिवाइड में थे तो ऊपर जाकर ये नंबर मल्टीप्लाई में जाएंगे, और ये नंबर मल्टीप्लाई में थे तो ये नंबर डिवाइड में रहेंगे।
अब यहाँ पर देखिए कोई भी नंबर कट नहीं हो रहा आपस में, तो इनको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन और एक जीरो, फाइव टू जा टेन और हंड्रेड पहले से ऑलरेडी है। सिक्सटी वन मल्टीप्लाई थ्री, क्योंकि सिक्सटी वन हमारे पास क्या है, प्राइम नंबर है, थ्री प्राइम नंबर कट नहीं हुआ। अब यहाँ पे four nine one two three four, one two three four zero है और बाय में थ्री वन ज़ा थ्री और थ्री सिक्स ज़ा एटीन, वन एटी थ्री। अब इस ये हमारे पास नंबर आ चुका है, इसको हम वन एटी थ्री से डिवाइड करेंगे। वन एटी थ्री से फोर नाइन और हमारे पास क्या थी फोर जीरो। अब इसमें देखिए टू जा पे चेक कर लेते हैं, क्योंकि कैरी होके भी आएगा, थ्री जा पे ज़्यादा हो जाएगा। वन एटी थ्री को टू से सिक्स, सिक्सटीन और three sixty six. One eighty three को फोर से चेक कर लेते हो सकता है फोर से जाए, सॉरी टू थ्री से, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री ट्वेंटी फोर, थ्री और फाइव ज़्यादा हो जाएगा, तो यहाँ हमारा टू जा पे जाएगा, थ्री सिक्सटी सिक्स। यहाँ पे रिमेनिंग इज़ फोर, एट में से रिमेनिंग इज़ टू और यहाँ पर हमारे पास one hundred twenty four, zero नीचे लेके आएंगे। अब ये देखिए ये लगभग आपका सिक्स सेवन के आसपास आएगा, क्योंकि हमारे पास पहले हम इसको फाइव पे चेक कर लेते हैं। एटीन फाइव ज़ा नाइन्टी होता है और एटीन सिक्स हमारे पास, उसमें देखते हैं थ्री सिक्स पे चेक करते हैं और फाइव पे चेक करते हैं। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फोर्टी वन फोर और नाइन फिफ्टीन, सिक्स थ्री ज़ा eighteen, one carry, forty eight, forty nine four और टेन, वन थाउजेंड नाइन्टी एट। तो ये सिक्स पे ही हम इसको चेक करेंगे, one zero nine eight, remaining is two, three, thirteen में से फोर और वन फोर्टी टू। यहाँ पे आप अपने आंसर को चेक कर सकते हैं साथ साथ में। यहाँ पे रिमाइंडर हमेशा आपके डिवाइजर से क-, डिवाइजर से कम बचना चाहिए, that means आप सही जा रहे हो क्वेश्चन में। अब यहाँ से देखिए सिक्स जा पे है तो इससे नेक्स्ट नंबर लगेगा, क्योंकि यहाँ पे वन थाउजेंड में है, तो आप सेवन जा पे चेक कीजिए, वन एटी थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, फिफ्टी सिक्स और यहाँ से फिफ्टी एट, सेवन और यहाँ पे ट्वेल्व। सेवन पे चेक करेंगे नाइन, इलेवन, थ्री और यहाँ से one thirty nine, that means आपका क्वेश्चन राइट है यहाँ तक। फिर आप लेके आएंगे थर्टीन और यहाँ से फिर सेवन जा पे जाएगा, ट्वेल्व एटी वन। इस तरह से आप आगे इसको कंप्लीट टू डिजिट तक निकालेंगे। वन नाइन यहाँ पे और यहाँ पे जीरो और remaining is one, one hundred nine. अब यहाँ पर डेसिमल पुट कीजिए और यहाँ पर डेसिमल पुट कीजिए। डेसिमल के बाद हम डेसिमल के ओनली टू प्लेस तक ही निकालेंगे। टू प्लेस निकालने के बाद आगे इसको हम छोड़ देंगे। यहाँ पे देखिए वन थाउजेंड नाइन्टी है, one thousand ninety eight, that means उससे पहले वाला नंबर लेगा, फाइव जा पे हम लेके जाएंगे। Nine hundred fifteen, remaining is five, eight में से हमारे पास सेवन और यहाँ से वन सेवेंटी फाइव और फिर आप जीरो, लगभग ये एट नाइन के आसपास फिर जाएगा। डिजिट इतनी बिग हो इसके आसपास हो तो ये नाइन जा के आसपास ही जाएगा। तो हमारी two thousand six hundred seventy seven point five nine rupees ये हमारी प्रिंसिपल की वैल्यू आ गई। तो this is the principal of this question.